आज हम राजमा वाली दाल बनाते हैं दाल मकनी तो दाल हमने भिगो दिया था रात में ये बॉयल कर लिया है कुछ इस तरह से तो ये 100 ग्राम उरत की दाल और 100 ग्राम राजमा है तो इसको हमने बॉयल कर लिया है चार सीटी लगाके तो चलिए इसको छोक लेते हैं तो ये दे और इसको गरम होने देते हैं ये कटा हुआ प्याज इसमें डाल देते हैं और इसको भून लेते हैं ब्राउन होने तक तो इसे सौटे कर लेते हैं थोड़ा सा और ये क्रस की हुई एक चमच के करीब लसुन है उसको भी डाल देते हैं और एक खरा मिर्चा उसको भी काटके ड दाल दिया है तो इन सब सारी चीजों को ब्राउन होने तक भूनना है और एक पिंच के करीब हींग बहुत अच्छा होता है डाजेस्ट के लिए तो इसलिए इसको डाल देते हैं स्वाद में भी काफी अच्छा लगता है तो हमारा देखिए प्याज ब्राउन हो गया है अब स्वाद इसी स्वाद अनुसार डाल देंगे तो इससे टमाटेर हमारा बहुत जल्दी गल जाएगा अगर आपको और इसार प्यूरी ब्राउन हो तो आप प्यूरी भी डाल सकते हैं तो हमनी काटके डाल दिया है तो तो नमक किसी लिए डाल देते हैं कि ताकि यह बहुत जल्दी गल जाए तो यह देखिए हमारा गल गया है टमाटर अब हम हल्दी डाल देते हैं मसाले तो आधी चमच हल्दी और एक चमच के करीब धनिया धनिया पाउंडर है ये और चोथाई चमच लाल मिर्च इसको भून लेंगे मसाले को भी इसी में भून लेंगे तो इसे इस तरह से भून लेना है चला के और एक चमच के करीब कस्मीरी लाल मिर्ष डाल देते हैं तो देखिए साइट में देखिए मसाला हमारा चिपक रहा है और आयल भी छोड़ दिया है इसने मसाला भुन गया है अब इसे स्टेश पर हम दाल को इसे में डाल देंगे जो हमने बॉयल किया था तो ये बहुत टेश्टी दाल बनती है फ्रेंड्स कभी कोई महमान आ जाएं तब ही आप बनाएं बहुत अच्छा लगेगा तो इस तरीके से इसको चला लेंगे और थोड़ा सा गाड़ा ही रहता है तो थोड़ा सा इसमें हम पानी जाल देंगे आधा गिल्यास के करीब और इसको भी चला देंगे इस तरह से अब इससे बॉयल आने देते हैं इस तरह से तो ये देखिए हमारा बॉयल हो गया है कूल के देख लेते हैं तो देखिए बॉयल हो गया है हमारा बहुत अच्छा हो गया है बन गया है दाल हमारी पक गई है तो चलिए अब इससे बंद कर देते हैं गैस को देखे किती बढ़िया राजमा वाली दाल हमारी बंद गई है तो अब इसके बंद कर देते हैं और इसे अब सर्विंग प्लेक में सर्विंग बाउल में इसको डाल देते हैं इस तरह से देखे किती बढ़िया दाल बनकर तैयार हुई है तो आपको उपर से और छोक ना है तो आभी और छोक सकते हैं मक्षन वगयरा में तो हम तो मक्षन बस खाली उपर से थोड़ा सा इस तरह से डाल देंगे एक चमच के करीब और अगर आपको ज्यादा तीखा तो हम ज़्यादा नहीं चोकते हैं इस तरह से तयार हैं अ